दोस्तों नमस्कार मैं गौरा वरोडा आपका फिर से एक वर स्वागत करता हूँ मेरे इस चैनल मेडी बाइट्स पर दोस्तों मैंने देखा है क्योंकि कफ का सीजन है फ्लू का सीजन है कॉमन कोल्ड का सीजन है इसलिए जुकाम खासी बुखार ये तीनों लक्षन होना इस समय में इंडिया के सभी मरीजों के लिए आम बात है एक और वीडियो आलरी मैं इसके उपर बना चुका हूँ कि पेशिन्ट कैसे घर बैठके पता लगा सकता है कि उसको कोरोना वायरस का इंफेक्शन है नॉर्मल खासी दुकाम है लेकिन फिर भी काफी सारे पेशिन्स को अभी भी बहुत कन्फूजन हो रही है तो अब एक आ सीजनल फ्लू है आपको या सीजनल काफ है आपको तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों जो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है और आप अभी इस ट्राइम पर अपने स्क्रीन पर भी देख रहे हैं इस लिंक पर आपको क्लिक करना है जो भी ज अब दोस्तों मैं आपको इसे इस्तिमाल करने का तरीका बता देता हूँ आपको अपने मोबाइल फोन पर या फिर अपने लाप्टॉप पर कंप्यूटर पर किसी भी वेब ब्राउजर में जाना है मैं आपने मोबाइल पर क्रोम में यह वेबसाइट खोलूँगा यहां पर आपको सर्च करना होगा कोविड डोट अपोलो टूफोर सेवन डोट कॉम लिखकर आप एंटर कर दीजिए जैसे ही आप एंटर करते हैं एक वेबसाइट खुल जाएगी इसके अंदर वह सबसे पहले आपसे एक कुश्चन पूछ रहा है कि आपकी उम्र कितनी है तो आप बार हो मरी यहां पर डाल दीजिए उसके बाद आपसे पूछ रहा है कि आपकी बॉडी का टेमपरेचर कितना याद रखिए दोस्तों अपने तर्मोमेटर से नापने के बाद ही आप यहां पर एंटर किजिए तो इसके बाद अपना टेमपरेचर डालेंगे फिर यह एपक पर क्लिक करिए और अगर आपको weakness हो रही है कमजोर ही आरही है खरी में तो weakness क्लिक कर दिए कर दिए कि नेक्स्ट वह आपसे पूछ रहा है कि अभी जो नीचे symptoms लिए गए हैं क्या उसमें से आपको कोई प्रावब्लम हो रही है सबसे पहला symptom बताया गया moderate to severe cuff यानि आपको थोड़ी बहुत खांसी या फिर ज्यादा खांसी हो रही है अगर तो आप उस पर click कर सकते हैं अगर आपको breathless feel हो रहा है यानि आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है आपको सांस फूल रही है आपकी तो आप feeling breathless पर click कर सकते हैं difficulty in breathing पर click कर सकते हैं drowsiness लिखा हुआ है जो अगला इसका मतलब की आपको चक्कर आ रहा है आपको neen type की लग रही है तो drowsiness पर click कर सकते हैं persistent pain and pressure in chest पर click कर सकते हैं अगर आपकी चाती में दर्द हो रहा है किसी भी तरीके का आपको pressure feel हो रहा है किसी भी तरीके का दबाव feel हो रहा है चाती में और severe weakness पर click कर सकते हैं अगर आपको आपकी body में थकान जादा महसूस हो रही है और जब जितने भी symptom आपको इन में से आ रहे हैं वो सब पर click करने के बाद आप confirm कर देंगे confirm करने के बाद आपसे अगला question पूछा गया है कि आपकी travel history के बारे में कि आपकी travel history क्या है और exposure detail कैसी है तो सबसे पहला जो इसमें इन्होंने पूछा है कि आपकी कोई travel history नहीं है अगर तो आप no travel history पर click कर देंगे अगर आप किसी भी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में नहीं आया है जो इसको किसी भी तरीके के खासी के symptoms हो या dry cough के और उसके साथ सांस में तकलीफ के और fever के symptoms हो तो आप दूसरा option क्लिक कर देंगे इसमें से no contact वाला जबसे आपको election दिखाई दे रहे हैं उनके 14 दिनों के भीतर भीतर अगर आपने कहीं travel किया है या meeting की है कहीं पर जा करके जो भी areas affected है उने areas में अगर आपने विजट किया है तो आप तीसरे options पर क्लिक करेंगे और अगर आपका कोई भी patient ऐसा है आसपास जिसको COVID-19 आलरेड़ी confirm हो चुका है तो आप 14 option पर क्लिक कर देंगे तो मेरी कोई travel history नहीं है इसलिए मैंने उस पर क्लिक कर दिया है अब यह पूछ रहा है कि आपको इन में से कोई बिमारी तो नहीं है diabetes, high blood pressure, heart disease यानि दिल की बिमारी या फिर kidney disease kidney की बिमारी या फिर lung disease, फिर्फ़णों की बिमारी stroke या फिर immunity तो आपकी कम नहीं है तो मेरे साथ हसा कुछ नहीं है इसलिए मैंने none of the symptoms पर क्लिक कर दिया है तो आप यह next question में पूछ रहा है कि क्या आपके जो लक्षन थे जो सर्दी खासी जुकाम है वो पिछले 48 घंटे के अंदर अंदर ठीक हुआ है, अगर ठीक हुआ है तो पहले option पर क्लिक करेंगे अगर कोई भी बदलाव नहीं आया है तो दूसरे option no change पर क्लिक करेंगे अगर और ज़्यादा खराब हो गया है तो तीसरा option वर्संट पर क्लिक करेंगे और वर्सन कंसिडरेबरी पर क्लिक करेंगे अगर बहुत ज़्यादा तबियत आपकी 48 गंटे के अंदर अंदर खराब हो चुकी है तो मेरे जो है अलक्षन उसमें इंप्रॉव्मेंट है मुझे ये लीजिए मेरा कोविड का रिस्क रिजल्ट सामने आ गया है तो दोस्तों आशा करता हूँ कि मेरे द्वारा दीगे ये जानकारी से आप संतुष्ट होंगे अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बैल आइकन दबाना बिलकुल ना भूलिएगा ताकि आपको मेरे आगे आने वाली सबी वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन बिलता रहा है दोस्तों मेरे साथ इस वीडियो में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थेंक्यू सो मच